हाँ जी, चलो भाई, ब्रेक से पहले क्या किया था सर, हमने कॉन्सेप्ट्स किया, गुड, और कुछ क्वेश्चंस भी किए जो हमें बड़े मुश्किल लगे, क्वेश्चन बड़े आसान लगे, कॉन्सेप्ट मुश्किल लगा। तो अब हम लोग स्टार्ट कर रहा है क्वेश्चंस, और क्वेश्चंस, एक क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी आपको होमवर्क दे रखा, उसके अलावा जितने भी क्वेश्चंस है मुझे करवाना पड़ेगा कॉस्ट टू कैरी मॉडल के और आर्बिट्रेज वाले। तो बिना टाइम खराब करे हम स्टार्ट करें क्वेश्चन, और स्टार्ट करें क्वेश्चन नंबर 37। और क्वेश्चन नंबर 37 क्या सर एग्जाम में आया हुआ? आज तक एग्जाम में नहीं आया है, लेकिन ये डला हुआ है study material new syllabus. New syllabus का मतलब आप ही का है ना, जो अभी आ गया है, वो जो अभी आने वाला प्रपोज, की बात तो मैं कर ही नहीं रहा हूँ। और प्रैक्टिस मैनुअल में भी डला हुआ था ओल्ड सिलेबस का। इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया है, ठीक है। इस क्वेश्चन को जब मैं पहले जब ओल्ड सिलेबस वालों को पढ़ाता था तो मैं ये कहता था इस क्वेश्चन में बड़ी सारी समस्याएँ हैं, बहुत सारा मिसप्रिंट है, बहुत सारी गलतियाँ हैं, और जब न्यू स्टडी मटेरियल में ये क्वेश्चन डलेगा तो मुझे ऐसा लग रहा था कि आईसीएआई इस क्वेश्चन को चेंज करके ही डालेगा, उन गलतियों को ठीक करेगा। पर पता नहीं कौन बैठा है इंस्टीट्यूट में कि बस कॉपी पेस्ट चल रहा है, उसे चेक तो कर लो कम से कम। देखते हैं, देखते हैं, आपको खुद को समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर 37 पढ़े जी, लिखा calculate the price of 3 month. एक चीज तो पक्की है कि हमें 3 मंथ वाला निकालना। P Q R future, if P Q R का जो फेस वैल्यू दिया है 10 रुपए, सर फेस वैल्यू 10 रुपए दिया है, क्यों दिया होगा फेस वैल्यू 10 रुपए? ऐसा तो जनरली, हाँ सर आप डिविडेंड रेट लेते थे तब भी फेस वैल्यू, हाँ फेस वैल्यू दिया है तो कुछ तो होगा। और कितना रुपए है 220, तो नो डाउट कि हमको एस तो पता लग गया और एस है 220 और इसका फेस वैल्यू कितना है 10। And 3 month future price, 3 month future price भी दे रखा है 230 रुपए, तो ये सर हो गया एफ। ठीक है, ये भी बात समझ में आ गई। And the 1 month borrowing rate as 15% per annum, 1 month borrowing rate is 15% per annum.
पीरियड है थ्री मंथ, रेट दिया है फिफ्टीन परसेंट पर एनम, तो ये वन मंथ किधर से आया? समस्या ये है, मतलब ये एक बहुत बड़ी समस्या आके खड़ी हो गई है। ये वन मंथ क्या है भाई? वन मंथ, ठीक है, ये एक समस्या है। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा the expected, expected annual, annual, annual dividend is 25% payable before expiry. समस्या दूसरी, एक्सपेक्टेड एनुअल डिविडेंड रेट की डिविडेंड यील्ड। और क्या बोल रहा है आपको? आर्बिट्रेज हंड्रेड परसेंट आर्बिट्रेज पूछो, हम आर्बिट्रेज निकालने को तैयार है आईसीएआई, लेकिन भाई लैंग्वेज तो क्लियर कर दो ना यार, लैंग्वेज ही गड़बड़। बता दो कि पच्चीस परसेंट डिविडेंड यील्ड है, बता दो कि पच्चीस परसेंट डिविडेंड रेट है, तो हम कर लेंगे। हमको लैंग्वेज क्लियर चाहिए, कॉन्सेप्ट हमको आता है, अब कॉन्सेप्ट में मत जाओ, लैंग्वेज में दिक्कत है। खैर जो भी हो, हमें सबसे पहले क्या निकालना है? Theoretical future price. Theoretical future model का नाम अगर लिखना हो तो लिख सकते हो cost of carry model. Formula पता है क्या? Yes sir, F is equal to S one plus R minus, main तो यही फॉर्मूला। एस कितना है सर? एस तो है, एस है दो सौ बीस। समस्या आर। अब कुछ लोगों ने और दिमाग चलाया था, वन मंथ लिखा है तो मंथली कंपाउंडिंग कर लेते ना, मतलब सर पंद्रह परसेंट है, हाँ तो पंद्रह परसेंट का एक महीने का रेट निकाल लेते। शायद वो बोल रहा होगा सर कि मंथली कंपाउंडिंग करो। अच्छा, कहाँ से सुनाई दे दिया कि मंथली कंपाउंडिंग करो, ऐसा बोल रहे हैं करके। एक्चुअल में होता क्या सुनना, यहाँ वन मंथ की जगह लिखा होना चाहिए था थ्री मंथ बोरिंग रेट, उससे क्या फर्क पड़ जाता अगर वो कुछ नहीं भी लिखता, पंद्रह पंद्रह परसेंट पर एनम लिखता तो हम वैसे, हाँ पर जनरली ऐसे लिखा जाता है। सुनो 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 मेरी बात सुन लो, काम आएगा ही। जैसे आप जाते हो बैंक में और बैंक से पूछते हो भाई मुझे, अ, बोरो करना है, बोरो बोलो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर चल रहा है, तो बैंक मालूम है आपसे क्या बोलेगा, अच्छा बोरो करना है क्या, हाँ तो ये बताओ को कितने पीरियड के लिए बोरो करना है। हमने कहा मतलब, मतलब ये है कि आपको थ्री मंथ के लिए बोरो करना है कि सिक्स मंथ के लिए बोरो करना है, कितने पीरियड के लिए, थ्री मंथ्स पीरियड के लिए कि सिक्स मंथ्स पीरियड के लिए। मैंने कहा जैसे थ्री मंथ, तो बोले थ्री मंथ्स पीरियड के लिए लगेगा आपको पंद्रह परसेंट, और मैंने कहा अगर सिक्स मंथ तो क्योंकि आप ज़्यादा टाइम के लिए बोरो कर रहे हैं तो हम आपसे तेरह परसेंट ही चार्ज कर रहे हैं।
इट मीन्स ये है पर एनम ही, पर आपका जो पीरियड है उसके हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता है। अगर आप थ्री मंथ के लिए तो बैंक आपसे पंद्रह परसेंट पर एनम चार्ज करेगा, लेकिन सिक्स मंथ के लिए तो हो सकता है तेरह परसेंट पर एनम चार्ज करें, ठीक है। It means three month borrowing rate है पंद्रह percent per annum, six month borrowing rate है थर्टीन परसेंट पर एनम। ये हो सकता था, मेरी, मेरा अनुमान है, मेरा सोचना, मेरी ओपिनियन कि यहाँ वन मंथ की जगह थ्री मंथ होना चाहिए था, पर ठीक है, कोई मत, ठीक है सर। तो करना क्या, कुछ नहीं करना है सर, कुछ नहीं करना, कोई मंथली कंपाउंडिंग पे मत जाना बट जबरदस्ती। पंद्रह परसेंट पर एनम है तो तीन महीने का सर, पंद्रह into three by twelve, three point seven five percent divided by hundred plus one, तो sir one point zero three seven five, one point zero three seven five, ठीक है। ज़्यादा एक्स्ट्रा सोचना नहीं था, आईसीएआई ने भी यही काम कर रखा। माइनस सर पच्चीस परसेंट किसका, अलग अलग टाइप के बच्चों का कहना है। पहले टाइप के बच्चे सर पच्चीस परसेंट डिविडेंड यील्ड समझ में आ रहा आपको? डिविडेंड यील्ड इतना होता है कि डिविडेंड रेट हो सकता है, डिविडेंड यील्ड मतलब मार्केट प्राइस पे कौन देता है पच्चीस परसेंट। तो सर ये फेस वैल्यू का डिविडेंड यील्ड इतना, बेटे मार्केट में क्या हो रहा है इसको तो भूल ही जाओ। अगर ऐसा मार्केट सोचने लगे ना तो बैंड बच जाएगी, बहुत कुछ है फिर मार्केट में जो प्रैक्टिकली हमें ऐसा लगता नहीं है। तो मैं मार्केट के विषय में तो नहीं सोच रहा हूँ। फिर सर क्या सोच रहे हो? इंस्टीट्यूट ने, एक इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा, पच्चीस परसेंट मालूम है किसका लिया है, फेस वैल्यू का, दस रुपए का। ठीक है सर, हम भी तो वही बोल रहे थे, हाँ, लेकिन मैं एजम्पशन लिखूंगा कि पच्चीस परसेंट किसका दिया है, फेस वैल्यू का दिया है, फेस वैल्यू पर कैलकुलेट किया गया है। ठीक है, ठीक है सर। तो दस रुपए का पच्चीस परसेंट कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव जीरो। तो दो सौ बीस into one point zero three seven five minus two point five, तो सर ये आ गया दो सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे। सर डिविडेंड साल भर का होता, साल भर का होता, लेकिन यहाँ एक शब्द और है एनुअल। अगर मेरे नज़र में देखो एनुअल शब्द दिया हुआ है, एनुअल शब्द, तो फिर भाई साहब आपको ना यहाँ, अ, तीन महीने का निकाल लेना चाहिए था डिविडेंड, पर इंस्टीट्यूट ने पूरे साल भर का कर रखा है। अभी मैं और भी बात करूंगा, पहले एजम्पशन लिख दूं। It is assume that Dividend is calculated on face value. ठीक है, ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। यस, तो दो चीजें थी, दो चीजें के सर मतलब डिविडेंड यील्ड देगा साफ साफ तभी मैं शेयर का लूँगा, करंट मार्केट प्राइस का लूँगा, पर सिर्फ डिविडेंड करके लिखा हुआ तो मैंने एज्यूम कर दिया। एजम्पशन जहाँ भी दिक्कत हो आप लिख दिया करो कि ये डिविडेंड रेट है करके। बस मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि ये होना क्या चाहिए था, पीरियोडिकल होना चाहिए था। सर डिविडेंड रेट पीरियोडिकल नहीं होता है। हाँ बिल्कुल, डिविडेंड यील्ड होता तो पीरियोडिकल होता, क्या होता, पर आईसीएआई ने उसको भी पीरियोडिकल नहीं कर रखा। It mean सुनो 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 सुन लो ध्यान से सुनो, जब भी जब भी आर्बिट्रेज वाला क्वेश्चन रहेगा, आर्बिट्रेज इंस्टीट्यूट में, देखो मेरी बात समझो, टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है आर्बिट्रेज वाला जिसमें डिविडेंड आया हुआ है, दो क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है। दोनों ही क्वेश्चन में जो डिविडेंड का अमाउंट है वो आईसीएआई ने पीरियोडिकल नहीं किया है। सर क्या बोल रहे हैं सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा, मत समझो। यहाँ बात समझ में आ गई सर, ये वाला क्वेश्चन हमको समझ में आ गया, ठीक है। आगे एक आध क्वेश्चन आएगा तब मैं उस क्वेश्चन पे बात करूँगा, ठीक है। अभी यहाँ तक हो गया, यस। ये क्या है 225, ये क्या है 230, क्या फ्यूचर is over priced? Yes, तो आर्बिट्रेज वाला काम कर ले, यस। तो बात करेंगे आर्बिट्रेज, ठीक है। पहला क्या हो जाएगा आर्बिट्रेज में sir, action, since future is overpriced, sell future and buy spot, ठीक है सर। दूसरा क्या हो जाएगा प्रोसेस, प्रोसेस में क्या हो जाएगा, आज की बात ले लो, सबसे पहले क्या हो जाएगा, टुडे पहला डॉट बोलो, बोरो करेंगे सर कितना रुपए, रुपीस, इतना रुपया बोरो करेंगे 220। बाई स्टॉक, दूसरा डॉट बोरो तो कर लिया भाई, स्टॉक भी खाया, अब स्टॉक को बेचना पड़ेगा ना। Yes, contract to sell such stock at future price. ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं सर। अब सर आफ्टर, आफ्टर 3 मंथ्स सबसे पहले क्या आ जाएगा, कैश इनफ्लोस, और कैश इनफ्लो में क्या आएगा, sales share at future price, कितना रुपए सर, फ्यूचर प्राइस 230। और सुनो डिविडेंड भी है इसमें, डिविडेंड इनकम कितना, दो रुपये पचास पैसे। Cash outflows, repayment of borrowing या लोन कितना उठाया था सर, 220, 1.0375। तो सर ये आ गया 228.25। कैश आउटफ्लो, तो इसको माइनस में दिखा देता हूँ। तो 230 प्लस 2.5 माइनस 228.25, 4.25। आर्बिट्रेज।
ठीक है जी, हाँ ठीक है, ऐसे क्वेश्चन है आईसीआई के, कंफ्यूजन, लैंग्वेज सही से सेट ही नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, पढ़े क्वेश्चन को। The share of X Limited is currently selling 300. Sir S तो पता लग गया हमको 300, एक चीज तो confirm. Risk free rate is 0.8% per month, 0.8% per month, एक महीने का रेट दिया, ठीक है सर, झेल लेंगे, झेल लेंगे। और पीरियड है 3 मंथ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, मतलब एफ दिया हुआ है 312। Develop an arbitrage strategy that show what your risk less profit will be 3 month hence, assuming that X Limited will not pay any dividend in the next, no dividend paying, मतलब सीधा फॉर्मूला, पहले थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालना पड़ेगा। थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस, ठीक है। अब थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस का फॉर्मूला हमारे पास है क्या? यस, फॉर्मूला क्या है थ्योरेटिकल फ्यूचर प्राइस का? F S one plus R, D नहीं है तो उसकी बात ही क्यों करें। एस हमको मालूम है क्या, रुपीस कितना, 300। अब सर रेट कितना है? रेट है 0.8%, 0.8% एक महीने का तो 3 महीने का कितना है ना, तो 0.8 इंटू 3 सर 2.4, और 2 पॉइंट को 4 को हम लिख सकते हैं 1.024। एक तो ये हो गया। दूसरा ये है कि 0.8% मंथली दे रखा है, इट मीन्स वो कहना चाहता मंथली कंपाउंडिंग करूं, मतलब 0.8 डिवाइडेड बाय 100 प्लस 1, तो one point double zero eight power three, one point double zero eight into equal to equal to, तो दूसरा आ गया 1.0242। सवाल ये है कि हमें ये वाला लेना है कि ये वाला लेना है, हमें क्या लेना है, हमें ये मान के चलना है सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट समझ रहे हो ना? हाँ सर, पॉइंट एट टू पॉइंट, या फिर क्योंकि 0.8% दे रखा पीरियोडिकल, इट मीन्स वो कह रहा कि मंथली कंपाउंडिंग करो। क्या करना है, देखो अगर मैं आपसे बोलूं एक रेट दिया है दो परसेंट तीन महीने का, तो वन पॉइंट जीरो टू, पर वो बोलेगा दो परसेंट तीन महीने का, पर आपको रेट निकालना है छह महीने का, पीरियड है छह महीने, तो फिर आपको ये मानना पड़ेगा कि उसको हमको कंपाउंडेड क्वार्टरली करना पड़ेगा, क्योंकि क्वार्टर का रेट दिया, बात समझ रहा, क्योंकि मंथ का दिया है और आगे के पीरियड का मांग रहा है, तो आपको उसका कंपाउंडिंग करना पड़ेगा। अगर तीन महीने का रेट दिया है और छह महीने का मांग रहा है तो आपको कंपाउंडेड क्वार्टरली लेकर उसको छह महीने तक पहुंचाना पड़ेगा, इसीलिए पीरियोडिकल रेट दिया रहता है। तो पक्का ना? पक्का भाई पक्का, ठीक है। तो सर हमें क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा one point double zero eight power three, तो one point one point double zero eight into equal to equal to into three hundred, तो ये आ गया three zero seven point two six, ठीक है, ठीक है सर। एक्चुअल फ्यूचर प्राइस क्या है सर? तीन सौ बारह, ओवर प्राइस, ओवर प्राइस है तो सर हम तो हमसे हो जाएगा, यस। फिर से करते हैं आर्बिट्रेज। आर्बिट्रेज में सबसे पहले क्या आएगा भाई, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो सर। एक्शन, गुड। अब तो आप मेरे बिना भी क्वेश्चन कर सकते हो। एक काम करते आप भी करो मैं भी करता हूँ, देखते प-, पहले कौन करता, लगी शर्त। सर आ सॉल्यूशन देखे कि अगर सॉल्यूशन देख रहे हो तो शर्म आना चाहिए, सॉल्यूशन तो किसी और ही तरीके से सॉल्व है, वो भी समझाऊँगा कैसे सॉल्व है, अपने तरीके से करो ना भाई, ठीक है, करते जाओ चुपचाप बिना देखे, ठीक है। सर इसको बोल बोल करने लिखा होगा, इसको क्या बोल कर निकालना लिखाना भाई, इसमें कुछ है नहीं, वो तो मैं करवा रहा हूँ, मैं तो इसको चाहता तो मैं ये बोल सकता था आप खुद कर लीजिए होमवर्क। सबसे पहले क्या करेंगे सर, बोरो कितना रुपए, थ्री हंड्रेड बाय स्टॉक, जो बोरो किया उसको क्या करोगे सेल, जो स्टॉक खरीदा है।
ठीक है, ये काम हो गया। अब क्या हो जाएगा आफ्टर थ्री मंथ्स कैश इनफ्लोस, शेयर बेच रहे हो 312 में, रिपेमेंट ऑफ लोन ये निकाला हुआ है आपका 307.26, ये माइनस में, तो सर ये आ गया रुपीस फोर पॉइंट सेवन फोर। ठीक है जी, ये बताइए क्या इस क्वेश्चन में किसी भी टाइप की आपको परेशानी होनी चाहिए? नहीं, 100% नहीं होनी चाहिए। बस एक समस्या है, क्या आईसीएआई का सॉल्यूशन आपके सामने है? क्या उसने ऐसे सॉल्व कर रखा? नहीं, उसने किसी और तरीके से सॉल्व कर रखा, वो भी समझा दे रहा हूं, पर हम सॉल्व ऐसे ही करेंगे। पर कुछ बच्चे बोलते नहीं नहीं सर, हमको तो आईसीएआई ने जो किया हमें एक एक शब्द वही लिखना है उन लोगों के लिए। देखो उसने जो सॉल्यूशन किया वो सॉल्यूशन तभी करेंगे जब दो प्राइस दिया रहेगा। अब उसने कैसे किया सुनना, बस सुन लेना, करने की जरूरत नहीं, लिखने की भी जरूरत नहीं। उसने कहा देखो भाई सेल फ्यूचर लिखा है, ठीक, मतलब सर शॉर्ट पोजीशन हो गया, मतलब सर 300 से 12 से कम होगा तो एक्सरसाइज, ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। फिर उसने क्या किया है, बोले मान लो आज जीरो, जीरो पीरियड, बोले आज हम बोरो करेंगे, कितना रुपए बोरो करेंगे सर, 300, तो 300 आया, और उससे हम स्टॉक खरीदेंगे, 300 गया, तो आज जीरो। ये कब की बात है? ये आज की बात है, टुडे, ठीक है, ये किया। और बोले 3 महीने बाद क्या होगा, पहले तो जो बोरो किया था उसको क्या करोगे, रिपे, तो वो आया था 300, कितना आया था देख लो, 307.26, ठीक है। और उसके बाद बोले सेल कर देंगे क्या शेयर, सर सेल करेंगे हम 312 में, नहीं ना बेटे, बस वही तो बात है। अगर दो प्राइस होता था, याद करो 200 होता था, 800 होता था, तो या तो हम 200 में बेचते थे या 800 में बेचते थे, इस पे नहीं बेचते, इस पे तो बैटिंग चल रही है। हाँ सर याद आया, याद आया, याद आया। तो बस किस पे बेचेंगे, जो भी प्राइस होगी वो प्राइस ही तो नहीं दिया है ना। तो इसने क्या किया, उसने, उसने कहा कि चलो मान लेते स्टॉक्स, इस स्पॉट उस समय ये जब 3 माह में हो जाएगा तो स्टॉक का जो भी प्राइस होगा उस पे बेच देंगे, जो भी हो, चाहे 800 चाहे 200, ये हो जाएगा। 200 हुआ तो 200 हो जाएगा, 800 हुआ तो 800 हो जाएगा। और बोले प्रॉफिट और लॉस ऑन फ्यूचर, बोले मान लो 200 रुपये प्राइस हुआ तो वो वाकई कम हो गया, तो कित-, हमको डिफरेंस मिलेगा, मतलब हमें मिलेगा कितना, हमें मिलेगा 312 में से माइनस क्या कर देंगे एस टी, याद रखना ये शेयर बेचने से प्लस होगा, 312 में से 200 तो डिफरेंस हो जाएगा, यहाँ 200 हो जाएगा, यहाँ माइनस 200 जाएगा। सर अगर यहाँ 600 हुआ तो यहाँ ये माइनस में आ जाएगा फिर, और कुछ नहीं है। और आपको बताऊँ अल्टीमेटली क्या होगा, ये एस टी ये एस टी कट हो जाएगा, तो एक तो ये बचा और एक ये बचा, 312 में से 307, तो वही तो किया हमने, 312 माइनस 307, तो फाइनल आंसर क्या आएगा, यही तो आएगा 4.74। सर ये थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड से बता बेटे, अलजेब्रा है ये, मैथमेटिक्स है, हमें नहीं पढ़ना है इन चक्करों में। एस टी एस टी खास जिसके समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, और जिसके समझ में नहीं आया वो वही करे जो मैं करवा रहा हूँ, ठीक। क्योंकि 99% क्वेश्चन में आईसीएआई ने वही किया जो हमने किया। एक आध क्वेश्चन में ऐसा अलग से कर दिया तो क्या हम कैसे याद रखेंगे भाई इतनी सारी चीजें, ठीक है सर। चले जी आगे, क्वेश्चन नंबर 39 कहाँ आया है question, study material new syllabus और प्रैक्टिस मैनुअल। सर एक तो देखो 8 नंबर का क्वेश्चन आएगा, यस इतना सा क्वेश्चन आपको लग रहा है 8 नंबर का आएगा, 2 लाइन का क्वेश्चन, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, आप मैं, आप मैं एग्री हूँ आ-, आपकी बात से, लेकिन ये वाला पॉइंट कोई बड़े क्वेश्चन में उठाकर डाल दिया तो है तो आखिर इस हमारे सिलेबस का ही है ना भाई, करना तो पड़ेगा ही। ठीक है सर, करें, यस देखते क्या लिखा। तो 6 मंथ फॉरवर्ड प्राइस, फॉरवर्ड प्राइस याद रखना, फॉरवर्ड प्राइस ऑफ सिक्योरिटी कितना दे रखा, 208.18।
ठीक है, मतलब सर एफ दिया है, यस एफ दिया है। बोरिंग रेट दे रखा है एट परसेंट पर एनम पर क्या लिखा है, monthly rest. Sir monthly rest का मतलब मंथली कंपाउंडिंग। अच्छा monthly compounding. What should be the spot price. सुनो सुनो सुनो, मांग क्या रहा है, मांग रहा है स्पॉट प्राइस, एस मांग रहा है एस। सर एफ निकालने का फॉर्मूला था एस वन प्लस आर, मान लो डी नहीं है, और मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि आपको ये दे दिया है, ये दे दिया और आपसे ये मांगा है, तो क्या ये निकाल सकते हैं? हंड्रेड परसेंट निकाल सकते हैं। लेकिन सुनो सुनो सुनो, ये जो एफ रहता सर, ये एफ एक्चुअल वाला नहीं रहता है, ये रहता है थ्योरेटिकल वाला, और यहां दिया है एक्चुअल। आप ये नहीं बोल सकते कि ये सर ये थ्योरेटिकल है, मतलब अभी तक सारे क्वेश्चन में आप एक्चुअल एक्चुअल बोल रहे हो और अब आज बोल रहे हो कि ये थ्योरेटिकल है, ऐसे थोड़ी ना हो जाएगा यार। किसी भी क्वेश्चन में आप बोलोगे ये एक्चुअल है ये थ्योरेटिकल है। सुनो ना, सुनो तो बच्चों, और कोई दूसरा तरीका है? अगर ये नहीं पता होगा तो अगर आप कहोगे बेटे ये निकालना, और कोई दूसरा तरीका है कि आपके पास नहीं, मैं एक एज्यूम तो कर सकता हूं, मैं कब कह रहा हूं कि ये एक्चुअल नहीं, ये एक्चुअल है, पर एज्यूम कर रहा हूं कि जो थियोरेटिकल है ना वो एक्चुअल के बराबर है, ये तो कर सकता हूं ना एज्यूम। ठीक है सर, बात सही, पहले एजम्पशन ही लिख देते हैं, आप दुखी क्यों हो रहे हैं? इट इज एज्यूम्ड दैट, मुझे जहां भी थोड़ा भी शक होगा ना मैं एजम्पशन चिपकाऊंगा, और आप भी चिपकाना एग्जाम में। It is assumed that theoretical forward price is equal to actual forward price. ठीक है, अब तो ठीक है। चलो कैलकुलेशन ऑफ स्पॉट प्राइस।
F is equal to S one plus R. अब यहाँ ध्यान से समझना, एफ कितना ले रहे हैं हम, दो सौ आठ पॉइंट वन एट, एस निकालना है। अब यहाँ मंथली कंपाउंडिंग है तो पहले आठ परसेंट का एक महीने का rate divided by hundred plus one, ठीक है, तो एक महीने का रेट का फैक्टर निकालना पड़ेगा, आठ डिवाइडेड बाय बारह divided by hundred plus one. तो सर ये आ गया one point double zero six seven, power six हो जाएगा क्योंकि छः महीने का रेट है। तो sir S is equal to दो सौ आठ point one eight divided by one double zero six seven power six. Answer चाहिए मुझको। आठ पॉइंट वन एट, दो सौ आठ point one eight divided by one point double zero six seven, एक दो तीन चार पाँच छः, दो सौ रुपये। मैंने कैसे किया पता ना, ये तो प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। दो सौ आठ पॉइंट वन एट, दो सौ आठ point one eight divided by one point double zero six seven, एक दो तीन चार पाँच छः, आंसर आ गया दो सौ रुपये। सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गया कि यस, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टाइप का है, हालाँकि एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन आएगा नहीं, पर वही है कि भाई है तो हमारे स्टडी मटेरियल में, तो करवाना तो पड़ेगा। चलो सर आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर जीरो, अच्छा क्वेश्चन रीड करो एक बार। हम्म, तैयार हो? लिखा हुआ ऑन इकतीस आठ दो हजार ग्यारह, इकतीस आठ दो हजार ग्यारह, डेट क्यों लिखा है ऐसी? The value of stock index was twenty two hundred was, ठीक। The risk free rate, the risk free rate of return has been eight percent per annum.
ठीक है। The dividend yield on this stock index is as under. Dividend yield दे रखा है और पर एनम दे रखा है, ठीक है। कहना क्या चाहता वो मैं समझा दूंगा। Assume that interest is continuously compounded daily. Find out the future price of contract deliverable on 31 दिसंबर 2011 और given E power point zero one five eight three जी को पता नहीं क्या बोल रहा है। और सुनो, ऐसा नहीं है, स्टडी मटेरियल न्यू सिलेबस में भी क्वेश्चन और प्रैक्टिस मैनुअल, ठीक। अब समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप अभी कहाँ खड़े हो? सर हम खड़े अगस्त 31/8/2011, मतलब क्या मैं लाइन यहां से खींच लूं? यस। और ये डेट आई 31/8/2011 और यहाँ इंडेक्स का प्राइस कितना दिया है? 2200, ठीक है। और मुझे फ्यूचर प्राइस कब का निकालना है? मुझे फ्यूचर प्राइस निकालना है 31 दिसंबर 2011 का। मुझे निकालना है 31 दिसंबर 2011। मतलब सर ये स्पॉट प्राइस है, यस स्पॉट। अब जब मैं यहाँ खड़ा हूं तो मुझे डिविडेंड यील्ड है कि नहीं? अगर मेरा फॉर्मूले की बात करो तो क्या ये मालूम है 2200, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है 8%, क्या डिविडेंड भी है? हाँ। और डिविडेंड यील्ड दे रखा है, बोले सितंबर में डिविडेंड यील्ड होगा 3% पर एनम, पर एनम। अक्टूबर में क्या होगा 3% पर एनम, नवंबर में क्या होगा 4% पर एनम और दिसंबर में क्या होगा 3% पर एनम। और सर इससे पहले, इससे पहले का डिविडेंड यील्ड हमारे काम का नहीं है। हाँ, अगर आप यहां खड़े होते तो हो सकता है ये डिविडेंड हमारे काम का, ये डिविडेंड यील्ड नहीं है, ये हमारे किसी काम का नहीं, हमारे काम का बस अगस्त के बाद का है, क्योंकि आप यहां खड़े होके आगे का सोच रहे हो तो पिछला जो डिविडेंड यील्ड था हमारे काम का नहीं है, आगे जो कमाएंगे वो हमारे काम का है। पर सर ये एक महीने का सिर्फ सितंबर का है, सितंबर का नहीं है, ये क्या है पर एनम, सॉरी पर एनम, ये भी क्या है पर एनम, ये भी क्या है पर एनम, ये भी क्या है पर एनम। तो डिविडेंड यील्ड कितना, कैसे बोले? डिविडेंड यील्ड तीन परसेंट भी हो सकता है, चार परसेंट भी हो सकता है, क्या बोले? हमें तो डिविडेंड यील्ड चाहिए। काश ये एक, एक ही बोल देता ना, कोई भी, कोई भी एक बोल देता कि आने वाले चार महीने में डिविडेंड यील्ड दो परसेंट पर एनम, तो हम अपने हिसाब से काम कर लेते। समस्या यही है कि अलग-अलग है। अब क्या करें, एवरेज, ठीक है, अब हमको एवरेज करना पड़ेगा। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना फ्यूचर प्राइस। उसके लिए हमें क्या स्पॉट प्राइस पता है, हाँ, रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है, हाँ, डिविडेंड यील्ड पता तो है, पर इसका एवरेज करना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, तो काम करें। यस सर, ये इंफॉर्मेशन क्या दिया वो बाद में समझ में आ जाएगा, क्यों टेंशन ले। Calculation of average dividend yield. Sir इस एवरेज डिविडेंड यील्ड का क्या फॉर्मूला है? बेकार की बात कर रहे हैं, इसका कोई फॉर्मूला होता है क्या? एवरेज डिविडेंड यील्ड तीन प्लस तीन प्लस चार प्लस तीन डिवाइडेड बाय चार। सर चार कहाँ से आया, क्या बात कर। तो तीन प्लस तीन प्लस चार प्लस तीन डिवाइडेड बाय चार, तो ये आ गया three point two five percent, three point two five percent per annum. ठीक, ठीक है सर। अब फ्यूचर प्राइस निकाल लेते हैं। कैलकुलेशन ऑफ फ्यूचर प्राइस या theoretical future price, F is equal to S, क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग है? यस। तो हम क्या करते हैं, E R minus yield into time. ठीक, स्पॉट प्राइस कितना है sir? Spot price, spot price कितना था? बाईस।
A, rate of interest कितना है? आठ percent, point zero eight minus point zero three two five. Time कितना ले सर? टाइम डेज में कैलकुलेट कर ले कि मंथ में? अगर डेज में करो तो सितंबर तीस, अगर डेज में करना तो डेज में भी कर सकते हो। डेज में करना है तो यहाँ क्या जाएगा, तीस इकतीस तीस इकतीस, तो thirty one plus thirty one plus thirty plus thirty, तो वन ट्वेंटी टू डेज। पर क्योंकि ये मंथ में है तो हम क्यों एक्स्ट्रा दिमाग चलाए, हम मंथ में ही करेंगे। ठीक है सर, तो four by twelve, twenty two hundred into A, point zero eight minus point zero three two five into four by twelve, तो सर ये zero point zero one five eight three. काश इसकी वैल्यू पता लग जाए, और इसकी वैल्यू ये देखो मिल गया कितना, तो सर twenty two hundred into one point zero one five nine three, तो सर ये आ गया rupees two two three five point zero four six. ये लो सर, एक बात बताओ, हम ये कुछ नहीं करते, सीधा बाईस सौ हमको पता और ये वैल्यू पता, सीधा मल्टीप्लाई करते, आंसर निकालते, हाँ नंबर थोड़ी नहीं मिलते। आप क्या सोच रहे हो, आप ही दुनिया में इंटेलिजेंट हो क्या? ठीक है सर, चले जी आगे। ओहो, अब आया खेल, और ये एग्जाम में आया हुआ है और मालूम है यहाँ लिखा होगा आपको, ये आया था। ये क्वेश्चन अच्छा है भाई, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और ये आया है, लिखवा दूँगा हालाँकि बुक में, नवंबर 2019 ओल्ड सिलेबस में आया था, नवंबर 2019 के पेपर में था। क्वेश्चन अच्छा, तीन ही क्वेश्चन बचे हुए अगर मैं देखूँ, और तीनों क्वेश्चन पे मुझे मेहनत करवानी है, जितना भी टाइम लग जाए कोई दिक्कत नहीं, आराम से सुनते जाना, मेहनत है इसमें। तो क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं।
The NSE 50 index future are traded with rupees value of rupees 100 per point. एक पॉइंट कितने का? 100 रुपए का। ठीक ठीक, उससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे, on fifteenth September the index closed at 1195, ठीक है, एंड दिसंबर फ्यूचर, सुनो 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 सुनो, आप यहां हो 15 सितंबर को, ठीक है, और यह इंडेक्स का जो प्राइस दे रखा है वो दे रखा है 1195, और आप दिसंबर फ्यूचर निकालने का, 15 दिसंबर का फ्यूचर निकालने का सोच रहे हो, 15 दिसंबर, और उसका एक्चुअल फ्यूचर दे रखा है, फ्यूचर प्राइस कितना दे रखा है 1225। इट मीन्स स्टॉक एक्सचेंज ये कह रहा है कि अगर दिसंबर में डिलीवरी लोगे तो उसके लिए 1525 रुपये प्राइस है। ये क्या है? स्पॉट प्राइस 1195 कब का? 15 सितंबर का। 1225 क्या है? फ्यूचर कब का है? दिसंबर का, पर अवेलेबल कब है? 15 सितंबर को। यहां तक ठीक है। Historical dividend yield on the index has been 3% per annum, ठीक है, and the borrowing rate was 9.5% per annum, ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले नंबर पे क्या मांगा है? Determine whether on September 15 the December future were under price or overpriced, ठीक है, अंडर प्राइस या ओवर प्राइस निकालना, उसके लिए हमको थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालना पड़ेगा। दूसरा, क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? देख लेंगे, मिसप्राइजिंग होगी तो आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी होगी। तीसरा, कैलकुलेट द गेन और लॉस इफ द इंडेक्स ऑन 15 दिसंबर। दो प्राइस मैंने कहा था, अगर 1260 दिया है तो क्या और 1175 दिया है तो क्या। 1260 दिया तो क्या करना है, 1175 दिया। मतलब इस बार फिजिकल डिलीवरी वाला क्वेश्चन नहीं होगा, फिजिकल डिलीवरी वाला नहीं होगा, इस बार जो होगा वो, अ, ये मान के चलेंगे बैटिंग हो रही है, ठीक है। और, और एक चीज इंपॉर्टेंट बात है, अब की बार तो बोल ही दिया कि एक साल में 365 दिन लेना है। इट मीन्स वो कहना चाहता है कि जो भी कैलकुलेशन करोगे वो डेज में कैलकुलेशन होगा, ठीक है। वाह सर, क्वेश्चन तो अच्छा है। तो पहला पॉइंट करें, हम क्या निकाले? Theoretical future price, calculation of Theoretical future price. F is equal to S continuously compounding नहीं है, है ना? One plus R minus D into T, ठीक है, ऐसे ही तो बनेगा यार। ये, ये मुझे ब्रैकेट ब्रैकेट समझ में नहीं आता। अब संभाल लेना भाई, इतना तो संभाल सकते हो। स्पॉट प्राइस कितना है चेक करो सर। स्पॉट प्राइस ग्यारह सौ पंचानवे, वन प्लस आर डिविडेंड क्योंकि यील्ड दिया है इसलिए मैंने, नहीं तो माइनस डिविडेंड करके मैं अलग से भी कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, अलग से भी कर सकती हूँ कोई। तो सर ये तो है नौ परसेंट, मतलब point zero nine five minus तीन percent, point zero three. Time कितना याद रखना, डेज में है, डेज में गिन लो भाई। पंद्रह सितंबर से तीस सितंबर, पंद्रह दिन ये, उसके बाद सितंबर अक्टूबर का इकतीस दिन, नवंबर का तीस दिन और पंद्रह दिन ये। काउंट करो, पंद्रह प्लस तीस प्लस इकतीस प्लस तीस प्लस पंद्रह, एक सौ इक्कीस दिन हो गए कि भाई। फिर से गिनते, सितंबर का पंद्रह, अक्टूबर का पंद्रह, नवंबर, नहीं, सितंबर का पंद्रह, अक्टूबर का इकतीस, नवंबर का तीस, फिर से गिनो पंद्रह ये प्लस अक्टूबर का इकतीस, ये तीस नहीं आएगा ना यार। पंद्रह प्लस इकतीस प्लस तीस प्लस पंद्रह, नाइन्टी वन डेज। डेज में क्यों कैलकुलेशन कर रहा हूँ, क्योंकि नीचे डेज में कैलकुलेशन के लिए बोला। और एक साल में दिन कितना, तीन सौ पैंसठ लिखा हुआ है, ठीक है। तो one one nine five point zero nine five minus point zero three into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ प्लस वन, one point zero one six two into one one nine five. तो सर ये आ गया बारह सौ चौदह पॉइंट थ्री सेवन, ठीक। और क्या मुझे रुपीज़ में बताना है? यस, रुपीज़ में भी बता सकते हो। बारह सौ चौदह point three seven into hundred. तो सर ये आ गया रुपीज़ बारह हज़ार एक लाख इक्कीस हज़ार फोर थर्टी सेवन, ठीक। ये क्या निकला? अभी मेरे पहला पॉइंट का आंसर नहीं है, ये क्या निकला सर? ये थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकला, किसका? इंडेक्स का प्राइस निकला, प्राइस रुपीस में, क्योंकि ये पॉइंट्स निकला है, पॉइंट्स, और इसको हमने कन्वर्ट किसमें कर दिया? रुपीस में। और एक्चुअल फ्यूचर प्राइस क्या है? एक्चुअल फ्यूचर प्राइस है सर बारह सौ पच्चीस पॉइंट्स इंटू सौ कर दो सर, तो ये आ गया रुपीस एक लाख बाईस हजार पाँच सौ। तो मतलब ये ओवर प्राइस है, दिख रहा बारह सौ। इसको देखो, ये टोटल में देखने में दिक्कत होती है, इसको देखो ये कितना बारह सौ चौदह, ये कितना बारह सौ पच्चीस, ओवर प्राइस्ड। क्यों? क्योंकि एक्चुअल फ्यूचर वो लिखना पड़ेगा इस बार, actual future price is more than वो वाली। Since actual future price is more than theoretical future price, hence future is overpriced. ठीक है, यही पूछा था फ्यूचर अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, ये बताना, वो बता दिया हमने। आगे क्या मांग रहा है? पहला पॉइंट हो चुका है कि क्या कोई आर्बिट्रेज है to gain, uh, gain out this? Yes yes, और क्या करना है ये लिख देना। तो पॉइंट नंबर टू, Since future is overpriced, hence possibility of arbitrage gain. In this situation क्या करना, फ्यूचर, फ्यूचर सेल करना। We borrow and buy stock, borrow करेंगे, स्टॉक बाय करेंगे एट करंट मार्केट प्राइस। अब फ्यूचर क्या करेंगे, सेल, पर मैं सेल फ्यूचर लिखना लिख के short and take short position on future ऐसा लिखना पड़ेगा, क्योंकि दो प्राइस दिया ना। And take short position on future at rupees कितना, 1225। ठीक है, तीसरा मैं क्या लिख पूछ रहा, प्रॉफिट और लॉस नहीं, कैलकुलेशन ऑफ आर्बिट्रेज गेन पूछ रहा। ठीक है, दो प्राइस वाला है, अब ध्यान से करना पड़ेगा। दो पॉसिबल प्राइस कितना कितना बोला है, या तो 1260, पहला प्राइस 1260 और दूसरा प्राइस क्या लिखा है, बारह ग्यारह सौ पचहत्तर, बारह सौ साठ, ग्यारह सौ पचहत्तर। ठीक है सर, स्टार्ट करें, धीरे धीरे करना कोई बात। सर सबसे पहले जो बोरो किया है ना उसको वापस कर देते हैं, रिपेमेंट ऑफ बोरोइंग, चाहे रेट ये चाहे रेट है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
repayment of borrowing, कितना बोरो किया था सर? ग्यारह सौ, इधर गए ग्यारह सौ पंचानवे। रेट कितना है? रेट है सर 9.5% पर हमको तीन महीने का निकाल, 91 डेज का लेना पड़ेगा। 9.5 point five into ninety one divided by three sixty five divided by hundred plus one, तो सर यहाँ जाएगा 1.0। कैसे आया पता है ना, लिख दो ना सर, लिख देता हूँ मैं, one plus point zero nine five into ninety one divided by three sixty five into ग्यारह सौ पंचानवे, तो बारह सौ तेईस पॉइंट थ्री जीरो आया। पर सुनो, जो भी आएगा उसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे मालूम है, इंटू सौ। तो सर ये आ गया माइनस एक लाख बाईस हजार तीन सौ तीस। इंटू सौ क्यों किया? क्योंकि हमें रुपीज़ में दिखाना है। एक लाख बाईस हजार तीन सौ तीस। बात समझ में आ रही है? ये तो आपको पता होगा कि यार नौ नाइन पॉइंट फाइव परसेंट पे बोरो किया होगा नाइन्टी वन डेज के लिए, तो ये एक का आ गया, इंटू रुपीज़ में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड किया तो ये आ गया। ठीक है, पहला तो काम है। दूसरा क्या करेंगे, सेल, ये तो माइनस हो गया। उसके बाद सर शेयर को बेचेंगे, शेयर जो भी होगा इंटू सौ करना पड़ेगा। अगर बारह सौ साठ हुआ तो बारह सौ साठ का बेचेंगे, ग्यारह सौ पचहत्तर हुआ तो ग्यारह सौ पचहत्तर का बेचेंगे। सर बारह सौ साठ इंटू सौ, तो सर प्लस हो जाएगा एक लाख छब्बीस हज़ार, और ग्यारह सौ पचहत्तर इंटू सौ, सर यहाँ भी प्लस हो जाएगा एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ। सुनो, डिविडेंड भी मिलने वाला है, डिविडेंड और क्या हो जाएगा, डिविडेंड इनकम देख ले एक बार, डिविडेंड यील्ड है तो पीरियोडिकल होना ही है, मतलब सर डिविडेंड यील्ड कितना करे, सुनना ध्यान से, डिविडेंड यील्ड कितना परसेंट है, तीन परसेंट। तो कैसे निकलेगा, ग्यारह सौ पचहत्तर का तीन percent into ninety one divided by तीन सौ पैंसठ, लास्ट में इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा क्योंकि हमें रुपीज़ में लाना है। सर तो ये प्लस हो जाएगा कितना, eight ninety three point seven nine. ठीक, लास्ट काम बचा प्रॉफिट।
और लॉस ऑन फ्यूचर। हमने कौन सा पोजीशन लिया, साठ, बारह सौ पच्चीस से नीचे जाना चाहिए, बारह सौ साठ हो गया, तो यहाँ क्या हुआ, बारह सौ पच्चीस से नीचे जाना चाहिए, बारह सौ साठ का लॉस हो गया, बारह सौ पच्चीस माइनस बारह सौ साठ टू सौ, सर लॉस है माइनस थर्टी फाइव हंड्रेड का, और यहाँ तो आके नीचे चला गया, बारह सौ पच्चीस माइनस ग्यारह सौ पचहत्तर इंटू सौ, यहाँ पाँच हज़ार का प्रॉफिट। ठीक है, बस बात खत्म। भगवान करे एक जैसा आंसर आ जाए। तो एक लाख बाईस हज़ार तीन सौ तीस ही माइनस में है, प्लस एक लाख छब्बीस हज़ार plus eight ninety three point seven nine minus तीन हज़ार पाँच सौ, सर वन ज़ीरो सिक्स रुपीज़ में आ रहा, one zero six three point seven nine, एक लाख बाईस हज़ार तीन सौ तीस माइनस में प्लस एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ plus eight ninety three point seven nine plus पाँच हज़ार, तो यहाँ भी आ गया rupees one zero six three point seven. और क्या नाम हो गया इसका, आर्बिट्रेज गेन। ऐसे क्वेश्चन आते तो लगता है कि सीए फाइनल कर रहे हैं करके। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। ठीक है सर, आगे चल रहे हैं, दो क्वेश्चन और बाकी है, खत्म करते क्लास को। क्वेश्चन नंबर 42, ये भी एग्जाम में आया हुआ है और यहाँ मेरे बोर्ड में तो नहीं लिखा पर आपके बुक में पक्का पक्का लिखा होगा। क्वेश्चन नंबर 42, ये भी अच्छा क्वेश्चन है और ये तो और भी ज़्यादा खतरनाक क्वेश्चन है। ठीक है, रीड करो एक बार।
हाँ जी, आया समझ में? पढ़ते हैं। Suppose current price of an index 13,800 spot and yield is 4.8% और फोकस देखना पर एनम शब्द लिखा हुआ, पर एनम, कोई दिक्कत नहीं। 6 मंथ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मतलब एफ दिया है 14,340। Assume that risk free rate कितना दे रखा है 12%। Show mister X an arbitrager है can earn an abnormal rate of return irrespective of outcome after 6 month. क्या कहना चाहता है? वो कहना चाहता है कि ये बताओ कि जो आर्बिट्रेजर है मिस्टर एक्स वो कितना रेट ऑफ रिटर्न कमा लेगा, चाहे शेयर का प्राइस बढ़े चाहे कम हो। इस बार आर्बिट्रेज गेन नहीं पूछ रहा है, बोल रहा है रेट ऑफ रिटर्न कितना कमाएगा, परसेंटेज में पूछ रहा है, ठीक है। You can assume that after 6 month index closes at rupees 10,200 और 15,600, ठीक है। पंद्रह, दो प्राइस दिया, 10,200 भी हो सकता, 15,600 भी हो सकता। अब सुना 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 काम की चीज, 50% of stock included in index, 50% of stock included in index shall pay dividend in next. ये इंपॉर्टेंट लाइन है, एक नई चीज मिली आपको। इंडेक्स का मतलब क्या होता है? इंडेक्स का मतलब होता है सर निफ्टी वगैरह सब कुछ। बिल्कुल, अगर मैं आपसे एक बात बोलूं, अगर मैं आपसे एक बात बोलूं, सुनना ध्यान से, जितनी भी निफ्टी, निफ्टी में कितनी कंपनी होती है? 50। तो क्या 50 की 50 कंपनी आने वाले 6 महीने में, आने वाले 3 महीने में डिविडेंड दे रही होगी? आने वाले 6 महीने में नहीं हो सकता उसमें कुछ कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही होगी। तो वही बता रहा है, बोले इंडेक्स जो भी हो उसमें बोले पूरा डिविडेंड नहीं मिलेगा, सिर्फ 50% ही स्टॉक से डिविडेंड मिलेगा बोल रहा है, ठीक है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं कर लेंगे। ये एक लाइन है, also calculate implied risk free rate. Sir ये क्या चीज है, ये मैं आपको समझाऊँगा कि ये कहना क्या चाहता है। Also calculate implied risk free rate, ये मैं आपको समझा दूँगा, ठीक है। वैसे सर रिस्क फ्री रेट तो दिया है ना, ये तो रिस्क फ्री रेट है, हाँ रिस्क फ्री रेट दिया है, आपको अपने हिसाब से रिस्क फ्री रेट निकालना, वो कैसे होगा, क्या कहना चाहता है, ये वाली लाइन में आपको समझा दूँगा। सबसे पहला काम क्या होगा सर? सबसे पहला काम है आप एफ निकाले। यस, कौन सा एफ? Theoretical F.
Calculation of theoretical future price. Formula F is equal to S. क्या कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग यूज करेंगे? नहीं। One plus R minus D. नहीं, यहाँ तो यार फिफ्टी परसेंट, यहाँ भाई नॉर्मल वाला फॉर्मूला शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़ो, यहाँ सिंपल वाला करवा रहा हूँ मैं, S one plus R minus D, ये ज़्यादा अच्छा। ठीक है, चेक करो स्पॉट प्राइस कितना दिया सर, तेरह हज़ार आठ सौ, तेरह हज़ार आठ सौ रेट है बारह परसेंट, तो छः महीने का कितना आएगा सर, छः परसेंट। अब समस्या है डी, डी तो डी में कहीं और लिख लूँ, यहाँ एक स्टार लगा के लिख रहा sir, D is equal to कितना रुपए है सर, तेरह हजार आठ सौ। इसका डिविडेंड यील्ड कितना सर, डिविडेंड यील्ड फोर पॉइंट एट परसेंट, पर ये तो साल भर का निकला, हाँ तो हमें कितने महीने का निकालना, छः महीने का। पहले इसका फिफ्टी परसेंट कर लेते हैं ना, फिफ्टी परसेंट, हाँ सर, सर सबसे पहले इसका फिफ्टी परसेंट करते हैं, क्योंकि फिफ्टी परसेंट स्टॉक से डिविडेंड मिल रहा है। तो तेरह, तेरह हज़ार आठ सौ into four point eight percent into fifty percent, तो सर डिविडेंड हो गया three three one point two zero. पर ये हुआ साल भर का, तो इसको हम छः महीने का कैलकुलेट करना पड़ेगा इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व। तो सर आ गया, ये आ गया rupees one sixty five point six zero. ठीक है, यहाँ तक आईसीएआई ने यहाँ गलती कर दिया है। और यहाँ गलती क्या किया आईसीएआई ने, गलती ये किया है सर, ना गलती क्या किया, गलती ये किया कि उसने इसको पीरियोडिकल नहीं किया, सीधा उठाकर three three one point two zero minus किया है, जो कि मेरे नज़र से गलत है और आपके नज़र से भी गलत होना चाहिए। एक पर एनम लिखा है सब सब डिविडेंड यील्ड पर एनम, तो फिर आप यहाँ साल भर का कैसे, आप पिछले क्वेश्चन में तो किया था यार आपने पीरियोडिकल, इस क्वेश्चन में नहीं करोगे, ये क्या तरीका हुआ करना। डिविडेंड, डिविडेंड रेट होता तो चलो मैं सोचता, मैं एक, एक क्वेश्चन में बोलने वाला भी था, तो चलो ठीक। सर यहाँ क्या करना पड़ेगा, मैं तो भाई कॉन्सेप्ट वाइज करूंगा। आईसीएआई का सॉल्यूशन आपके सामने one sixty five point six zero, तेरह हज़ार आठ सौ into one point zero six minus one sixty five point six zero, तो सर ये आ गया rupees one four four six two point five zero. और एक्चुअल कितना दिख रहा है सर, एक्चुअल दिख रहा है, एक्चुअल दिख रहा है फ्यूचर प्राइस चौदह हज़ार तीन सौ चालीस, अंडर प्राइस हो गया। अगर यहाँ मैं ये वाला माइनस कर दूंगा तो ओवर प्राइस हो जाएगा। It means क्या मेरा सॉल्यूशन आईसीएआई के सॉल्यूशन से मैच होगा? नहीं होगा अभी। क्यों नहीं होगा, उसकी वजह क्या है, मैं यहाँ कितने महीने का ले रहा हूँ, छः महीने का, आईसीएआई ने कितने का, साल भर का ले रखा है। तो साल भर का लेके करो ना, आप कर लेना, वो आपका आंसर मैच हो जाएगा। ठीक है, आप साल भर का लेके कर लो, आपका आंसर मैच हो जाएगा। मैं यही तो बोल रहा हूँ, मैं तो ऐसे ही कर रहा हूँ। और मेरे एडवाइस है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आईसीएआई इस क्वेश्चन को पक्का पक्का सुधारेगा। सर ये एग्जाम में कब आया था पता नहीं, किस जमाने में आया था, बाकी देखते हैं। यहाँ तरीके फ्यूचर क्या अंडर प्राइस के ऊपर है sir, future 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 का प्राइस है चौदह हज़ार तीन सौ चालीस, अंडर प्राइस है, तो लिख लेते हैं। Action since future is underpriced, hence buy future, sell stock, sell का मतलब शॉर्ट सेल। ठीक है जी, ठीक है सर। प्रोसेस, प्रोसेस में आज की तो बात कर ही लेते हैं। टुडे पहला डॉट शॉर्ट सेल, one share at rupees तेरह हजार आठ सौ, इन्वेस्ट एट द रेट, आप इन्वेस्ट करो ना करो, आप ये बारह परसेंट तो कमाओगे ही कमाओगे, खैर मैं बात करूँगा, invest at the rate twelve percent per annum for six month, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से सुनना क्या है, सेल बाय फ्यूचर मतलब टेक लॉन्ग पोजीशन। सर ऐसा क्यों लिख रहे हैं लॉन्ग पोजीशन, क्योंकि यहाँ दो प्राइस दिया है, take long position at F rupees कितना वन फोर थ्री फोर जीरो, मतलब बढ़ेगा तो फायदा, यहाँ तक ठीक है। अब हम आर्बिट्रेज गेन निकाल रहे हैं आफ्टर सिक्स मंथ, दो प्राइस हो सकती है दस हज़ार दो सौ और पंद्रह हज़ार छः सौ, पंद्रह हज़ार। चलो सबसे पहले स्टार्ट करते इन्वेस्टमेंट अमाउंट हमारे पास आएगा, जो शॉर्ट सेल किया उसका पैसा आएगा। इन्वेस्टमेंट कितना किया था आपने इन्वेस्टमेंट? सर हमने तेरह हज़ार आठ सौ छः परसेंट के हिसाब से, तो सर हमको मिल जाएगा तेरह हज़ार आठ सौ into one point zero six, चाहे शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो, तो प्लस हो जाएगा चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस और यहाँ भी चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस, ठीक। अब जो शॉर्ट सेल किया था वो, वो उसको शेयर वापस करना पड़ेगा ना खरीद के, तो आ जाएगा buy share and return to स्टॉक लेंडर जो भी प्राइस हो, अगर दस हज़ार दो सौ हुआ तो दस हज़ार दो सौ का खरीदना पड़ेगा, अगर पंद्रह हज़ार छः सौ हुआ तो पंद्रह हज़ार छः सौ का खरीदना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है सर। अब क्या, अब भाई डिविडेंड जो मिला होगा उसको, उसका भी तो कंपनसेशन करना पड़ेगा। डिविडेंड कंपनसेशन, डिविडेंड कितना, एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्स जीरो, ये भी हो गया। अब लास्ट काम बचा, प्रॉफिट और लॉस ऑन फ्यूचर। आपका पोजीशन कौन सा है सर? हमारा लॉन्ग पोजीशन है, चौदह हज़ार तीन सौ चालीस से ऊपर जाएगा तो फायदा, या तो कम गया लॉस। दस हज़ार दो सौ माइनस चौदह हज़ार तीन सौ चालीस, सर हमको लॉस हो गया चार हज़ार एक सौ चालीस का। और यहाँ पंद्रह हज़ार छः सौ माइनस चौदह हज़ार तीन सौ चालीस, तो सर यहाँ प्रॉफिट हमें बारह सौ साठ का, बस खत्म। चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस माइनस दस हज़ार दो सौ माइनस एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्स माइनस चार हज़ार एक सौ चालीस, तो सर हमें आ गया profit one twenty two point four zero. चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस प्लस में माइनस पंद्रह हज़ार छः सौ, चौदह हज़ार छः सौ अट्ठाईस माइनस पंद्रह हज़ार छः सौ माइनस एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्स जीरो प्लस बारह सौ साठ, तो हमें प्रॉफिट है एक सौ बाईस पॉइंट फोर जीरो। इसका नाम क्या है? आर्बिट्रेज के।
अल्टरनेटिव आंसर पॉसिबल है, यस, अगर आप एजम्पशन ये लेते हो कि वो जो डिविडेंड है वो साल भर का है। अगर आप यहाँ डिविडेंड कितना ले लेते हो, 165 का डबल 331 ले लेते हो, आपका आंसर अलग आएगा, ठीक है। तो एक बार बताओ, चाहे शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो, हम कितना कमाएँगे? 122.40 कमाएँगे कमाएँगे। क्या ये रिस्क फ्री है? हाँ सर, ये तो रिस्क फ्री है ही है, जो 12% है, 12% रिस्क फ्री है। और ये रिस्क फ्री कमाने के बावजूद भी, इस रिस्क फ्री के अलावा भी हम ये रिस्क फ्री अलग कमाएँगे। परसेंटेज में बताओ कितना कमा रहा है, percentage of return sir 122.40 कमाएँगे ही कमाएँगे। कितना लगाकर, 13,800 इंटू हंड्रेड, पर ये छः महीने का है तो 12 महीने का कितना पर एनम बेसिस पे, 122.40 डिवाइडेड बाय 13,800 इंटू हंड्रेड इंटू बारह डिवाइडेड बाय छः, तो सर हम कमाएँगे 1.77%, 12% के अलावा। तो हमारे हिसाब से, हमारे हिसाब से इम्प्लाइड रिस्क फ्री रेट क्या होगा सर? 12 तो हो गई, प्लस 1.77 अलग से कमा रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो 12 प्लस 1.77 तो वैसे होना चाहिए 13.77%। इट मीन्स क्या कहना चाहता है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये कहना चाहता है कि अगर रिस्क फ्री रेट 13.77% होता तो यहाँ देख लेना जीरो आ जाता, आता ही जो कमा रहे हैं मैं उसकी बात कर रहा। तो लास्ट वाला वो जो पॉइंट है ना, लास्ट वाला लाइन, बस यही बात बोल रहा था और यही आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि आपके हिसाब से रिस्क फ्री रेट, क्योंकि हम 12% के अलावा भी हम कमा रहे हैं, तो इस हमारे हिसाब से रिस्क फ्री रेट 12% नहीं होगा, हमारे हिसाब से रिस्क फ्री रेट होगा 13.77%, ठीक है। सर क्वेश्चन बेहतरीन था, हाँ मैं तो बोल रहा हूँ अच्छा क्वेश्चन है, करने वाला क्वेश्चन था। क्लास ओवर करी क्या सर? एक क्वेश्चन और बना लेते और क्लास ओवर करें। अगले क्लास में बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट नए तरीके से। लास्ट क्वेश्चन आज आ, आज का, ठीक है, और उसके बाद हम क्लास खत्म करेंगे। अगली क्लास में हम बीटा मैनेजमेंट पे डिस्कशन होगा सारे के साथ। तो बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 43।
ये भी एग्जाम में आया हुआ है, दिख रहा है नवंबर 2019। ये क्वेश्चन ज़्यादा आसान है, ठीक, इस क्वेश्चन में क्वेश्चन है। A future contract is available on R Limited that pay annual dividend 4 रुपए, मतलब सर डी दिया हुआ है कि yes. Which stock is currently price 125, तो एस जीरो दिया, एस दिया है क्या, yes. Each future contract call for delivery और कितना, 1000 shares in 1 year. Daily marking to market, sir marking to market का मतलब क्या समझ, मर-, मतलब कुछ है ही नहीं है इस क्वेश्चन में, बस वो बता रहा कि देखो जो मार्जिन मनी है ना उसका सेटलमेंट डेली बेसिस पे होता है, ठीक है ना भाई, क्या करना हमको। और रिस्क फ्री रेट दे रखा 8%। अरे given the above information what should be the price of one future contract. एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, पहले एक शेयर का प्राइस निकालो फ्यूचर प्राइस, और उसके हिसाब से तो पॉइंट नंबर 1 में कुछ नहीं है। Calculation of price of one future contract, F is equal to S 1 plus R minus T. S कितना है 125 और एक साल का है तो सीधा सीधा हो गया यार, 125 into one point zero eight minus four rupees one thirty one. ये एक शेयर का प्राइस। तो price of one future contract thousand shares into one thirty one rupees one lakh thirty one thousand. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं।
पहला ये पूछा था। Point number two, if the company stock price decrease हो जाता है छः परसेंट से, मतलब जो 125 दिख रहा है ना वो छः परसेंट से डाउन हो जाता है, 125 माइनस सिक्स परसेंट वो हो जाता है एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे। तो बताइए प्राइस ऑफ, मतलब बस कुछ नहीं करना है भाई, 125 की जगह एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे लिखना और फिर से price of one future contract पूछ रहा। चलो calculation of price of one future contract, price decreases by 6%, that is rupees 125, छः परसेंट से मतलब पॉइंट नाइन फोर, तो रुपीस एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे। एफ इज इक्वल एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे one point zero eight minus four, एक सौ सत्रह रुपये पचास पैसे into one point zero eight minus four, तो बाईस रुपये नब्बे पैसे। प्राइस ऑफ वन कॉन्ट्रैक्ट सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे इंटू थाउजेंड शेयर्स रुपीस एक लाख बारह हजार। ठीक है, कुछ था क्या? कुछ स्पेशल नहीं था। पॉइंट नंबर टू, तो टू भी हो गया। थर्ड, अब थर्ड समझना। As a result of the company stock price decrease, decrease हो गया। प्राइस के डिक्रीज होने से फ्यूचर का जो वैल्यू है क्या वो भी डिक्रीज हो गया? यस, एक लाख इकतीस हजार से एक लाख बाईस हजार नौ सौ हो गया।
ठीक है, जिसका लॉन्ग पोजीशन उसको तो लॉस दिख रहा है सीधा सीधा। As a result of the company stock price decrease, will an investor that has a long position, अगर किसी का लॉन्ग पोजीशन है तो बताइए उसे गेन होगा कि लॉस होगा? लॉस, प्राइस कम हो रहा है, और कितने रुपए का होगा? और टैक्सेशन और मार्जिन को इग्नोर करना, हम तो वैसे भी इग्नोर करते हैं, ठीक है। तो दिख रहा है इन दोनों के बीच का डिफरेंस ही तो लिखना है, तो पॉइंट नंबर थ्री में तो कुछ है नहीं। Calculation of loss on long position, उन दोनों के बीच का डिफरेंस ही निकालना है। लॉस इज इक्वल टू एक लाख इकतीस हजार, एक लाख बाईस हजार। ठीक है जी, थैंक यू सो मच इतना पेशेंस रखने के लिए। एक क्वेश्चन थोड़ा सा था, आ, वही जिसमें इम्प्लाइड रिस्क फ्री रेट बोला था, बाकी सारे क्वेश्चन आसान थे, कुछ था नहीं। कल मिलते हैं अगली क्लास में। टॉपिक का नाम रहेगा बीटा मैनेजमेंट, मतलब हम फ्यूचर में पार्ट नंबर क्या करने जा रहे हैं, थ्री, वही इंपॉर्टेंट है, उसके बाद तो कुछ है नहीं। कमोडिटी फ्यूचर में एक आध ही क्वेश्चन होगा। कल मिलते हैं, thank you so much, bye bye.